नहीं तो ये बता दीजिए। रूलिंग पार्टी नहीं सुनिए एक, एक मिनट सर।
देखिए मैं
रूलिंग रूलिंग नहीं, स, सरकार देखिए
ये काम तो सरकार का होना चाहिए।
हाँ हाँ मैं बता रहा हूँ।
ए, एक मिनट। सरकार में अगर आप ये कह रहे हैं कि अगर आप सरकार के हैं सच्चर कमेटी के कितने रिकमेंडेशन को आपने इंप्लीमेंट किया साढ़े चार साल में? मिश्रा कमीशन के रिकमेंडेशन कितने इंप्लीमेंट किया? कुंडू कमेटी के रिपोर्ट्स के रिकमेंडेशन कितने इंप्लीमेंट किया आपने? सर मैं आपको कह रहा हूँ कि आपने कुछ नहीं किया। आप सिर्फ ऐसे मुद्दों को उठा रहे हैं आपकी पार्टी जिससे हिंदू मुसलमान मुल्क में तनाव का माहौल बना रहे और लोगों को आवाम को बेवकूफ बनाता बनाया जा रहा है कि भाई आप असल मुद्दों पे बात ही मत करो। इस मुल्क में मुद्दा सिर्फ राम मंदिर का नहीं है सर। इस मुल्क में मुद्दा नौजवानों के रोजगार का है। इस मुल्क में मुद्दा कश्मीर के अमन का है। इस मुल्क में मुद्दा मॉब लिंचिंग का है। आप इससे हटा रहे हैं। अच्छा सच्चर कमेटी को अगर आप मानते हैं तो कितना इंप्लीमेंट किया सर? आप रिजर्वेशन की बात करते हैं सर येदियुरप्पा पाँच साल चीफ मिनिस्टर थे कर्नाटका के मुसलमानों को रिजर्वेशन क्यों दिया आपने? आप रिजर्वेशन देते हैं मराठों को। हम भी कह रहे हैं आप हमको दीजिए मजहब के नाम पर नहीं। सच्चर कम्युनिटी ने हमको बैकवर्ड कहा सोशल एजुकेशनल आर्टिकल 15 और 16 दीजिए नाम को आप। मजहब के नाम पर नहीं दीजिए मुसलमानों में कई कास्टे हैं।
देखिए इन्होंने कहा कि सच्चर कमेटी ने रिकमेंडेशन की और बैकवर्ड थे तो मैं एक फैक्ट आपको बताना चाहता हूँ आप जाके चेक कर सकते हैं। साहब बैकवर्ड होना सेंचुरीज से दलित होना बैकवर्ड होना एक बात थी। भाई मुस्लिम तो वो कम्युनिटी थी जो रूलर था सन सैंतालीस तक।
सर कब तक 500 साल 600 सर सं, संविधान के दायरे में सर सम, देखिए संविधान हमको 1950 में मिला और ये मुल्क आजाद होकर 70 साल हुआ।
नहीं एक मिनट मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहता हूँ। ब्रिटिश टाइम में
आप कब तक मुझे ले जाकर मिलाते रहेंगे उन लोगों से? सर मैं उनका वारिस नहीं हूँ मैं इस मुल्क का बाइज्जत शहरी हूँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्योंकि आप पावर में हैं क्या आप कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स गारंटीज आप मुझे देंगे नहीं देंगे?
नहीं नहीं मैं
या फिर आप यही कहें कि तुम रूलर थे 500 साल पहले। सर आप छोड़ दीजिए ये ये मुल्क की आजादी जो हुई है इसके बाद जो हमने अपने आप को संविधान दिया है क्या आप मुसलमान को इक्वल सिटीजन मानते नहीं मानते?
ठीक हम
अगर मानते हैं तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स दीजिए ना हमको। जब आप सच्चर कमेटी को मानते हैं कि आपकी बैकवर्डनेस का इकरार आप भी कर रहे हैं तो दीजिए ना सर। 15 और 16 आर्टिकल के तहत दीजिए।
देखिए आपने कहा हम इक्वल राइट देते हैं। यदि हमने स्किल इंडिया और हुनर जो प्रोजेक्ट शुरू किया है उसके सबसे ज्यादा लाभार्थी तो स्वाभाविक रूप से मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति हैं।
नहीं है सर मैं आपको नहीं।
जब हमने कहा जब हमने ये कहा चाहे हमने उज्ज्वला योजना शुरू की हो या स्टार्टअप स्टैंडअप तो हमने ये नहीं कहा कि अमुक कम्युनिटी को दे रहे हैं। और हमारी ईमानदारी ये समझिए आप सबसे ज्यादा जिस स्टेट को लेकर बोलते हैं गुजरात गुजरात में मुसलमानों का प्रतिशत कितना? साढ़े सात आठ परसेंट। सरकारी नौकरी में कितना? साढ़े सात आठ परसेंट। और जहाँ सबसे ज्यादा चैंपियन है मुस्लिम्स के वेस्ट बंगाल परसेंटेज कितना? सत्ताईस परसेंट। सरकारी नौकरी में एक दशमलव आठ परसेंट। ये हकीकत है और एक और फैक्ट बताता हूँ आपको ब्रिटिश टाइम में आखिरी जनगणना 1931 में हुई थी। उस 31 की जनगणना में भारत की रेट ऑफ लिटरेसी जानते कितनी थी? आठ परसेंट।
और उत्तर प्रदेश में मुस्लिम समाज की रेट ऑफ़ लिटरेसी 24 परसेंट थी। हिंदू सोसाइटी में जो सबसे पढ़ी लिखी कम्युनिटीज मानी जाती थी, ब्राह्मण उसकी कम्युनिटी की रेट ऑफ़ लिटरेसी 15 परसेंट थी, क्योंकि तब कास्ट के बेस पे हुआ था सेंसस। आप सोचिए, और जब सन सैंतालीस में देश बना तो यूपी की ब्यूरोक्रेसी में मुस्लिम कितना था? 20 परसेंट। आज नहीं रह गया दो परसेंट। इसलिए मैं ये हवा में नहीं बोल रहा हूँ। अरे जिन लोगों ने आपको बेवकूफ़ बनाया, केवल यही मंदिर, मस्जिद, मुल्ला, इमाम और याकूब मेमन, इशरत जहाँ, जाकिर नायक इसी में फंसा के रखा और आखिर में क्या हुआ? पढ़ाई में नीचे चले चले, चलते चले गए और वो लोग जहाँ रामपुर के नवाब, अलीगढ़ की रॉयल फैमिली, लखनऊ के नवाब, हैदराबाद के निज़ाम, भोपाल के नवाब, जूनागढ़ के नवाब, और वो लोग बढ़ते बढ़ते मुफलिसों मुस्लिमियत में आ गए। तो हकीकत तो उधर देखिए जनाब, हमने
सर
वैसे सब मैं मैं मैं
तो न्याय करके दिखाया।
सर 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 आप आपकी हर बात का मैं पहली मर्तबा इकरार कर रहा हूँ। जब हम इतने पीछे हो गए तो रिजर्वेशन दीजिए ना फिर। आप जब मेरी बर्बादी की दास्तान को बयान कर दिए 15 16 में दे दीजिए ना।
हाँ।
दूसरी चीज, आप आप गुजरात की बात करते हैं। सर, कितने मुस्लिम एमपी लोकसभा से जीत के आए आपके? आखिरी बार गुजरात में मुस्लिम एमपी कम जीता था सर? 25 साल पहले। आप बताइए सर, ये नहीं सोचने वाली बात नहीं है सर, ये आपको सोचना है।
सोचने वाली बात।
जब आप बराबरी की बात करते हैं, ठीक है, हम खराब हैं, हम कम्युनल हैं, भड़काऊ भाषण तो देना मेरे पेशानी पे लिखा हुआ है, मगर आप जब दूध के धुले हुए हैं, आप मर्यादा पुरुषोत्तम राम के एक ही चाहने वाले दुनिया में आप ही और आपकी पार्टी रह गई है, तो सर ये कौन सा इंसाफ है कि गुजरात में 25 साल से कोई एमपी नहीं? बताइए क्यों नहीं सर? हिंदुस्तान की इतनी बड़ी पंचायत में सिर्फ 23 एमपी मुस्लिम जीत के आते हैं, इसका जिम्मेदार मैं हूँ सर।
बताता हूँ।
तो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट की बात नहीं करेंगे।
हाँ बताता
और आप जब रिजर्वेशन दे दीजिए सर, क्योंकि आप उत्तर प्रदेश की मिसाल दिए हैं, 15 16 के तहत फिट होता है, दे दीजिए।
हूँ। रिजर्वेशन दिया जा सकता है, मगर कब? अगर यह सबूत हो कि आपको पढ़ने नहीं दिया गया, आपको पढ़ने के मौके नहीं मिले, मगर पढ़ना छोड़ दिया, इसके लिए रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। कि हम पढ़े लिखे थे, मगर हम मदरसों के चक्कर में रह गए और पढ़ना
नहीं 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 नहीं
हम
छोड़ दिया।
नहीं नहीं।
देखिए ओवैसी साहब, मैं मैं सिर्फ़ मैं सिर्फ़ एक चीज़ समझना चाहती हूँ।
धीरे धीरे हम
अगर आप समझ रहे हैं कि ये एक ऐसा इमोशनल मुद्दा है जो भारतीय जनता पार्टी उठा रही है बरगलाने के लिए बाकी मुद्दों से, तो आपको नहीं लगता इसका समाधान ज़रूरी है? एक बार समाधान हो जाए।
म, म, मैडम, संभल का एक वीडियो आया था इन्हीं की सरकार में कि एक पुलिस इंस्पेक्टर किसी पर एनकाउंटर कर रहा था तो गोलियाँ खत्म हो गई थी, तो आवाज से कह रहा था ठाए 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 ठाए। तो ये मुद्दा भी ठाए ठाए हो चुका है, इसका कोई पॉलिटिकल रेलेवेंस अब नहीं रहा है। बीजेपी उसको बनाना चाह रही है। इस इसीलिए बीजेपी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि तेलंगाना आप हार गए, इतने मिनिस्टर्स आए वहां पर, मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में आए, राजस्थान चला गया, मध्य प्रदेश चला गया, छत्तीसगढ़ चला गया। सर होश के नाखून लीजिए, इस मुद्दे को आप नहीं जीत सकते इलेक्शन, इसकी पॉलिटिकल यूटिलिटी खत्म हो चुकी है, इसको कोर्ट पर छोड़िए। जो जिम्मेदारी हिंदुस्तान के अवाम ने मिस्टर नरेंद्र मोदी को दी है वो उससे भाग रहे हैं और उससे भाग रहे हैं, उनके पास उन सवालात का जवाब नहीं, इसलिए इस मुद्दे को सामने लाते हैं।
केटीएस तुलसी जी, आपने बहुत बहुत सारे मामले अपने सामने देखोगे, आपको लगता है कि ये मामला सुलझने के करीब है, ये अदालत से ही निकलेगा इसका नतीजा?
पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा था कि वो मध्यस्थता करने के लिए तैयार हैं, मगर उस वक्त पार्टीज ने में सहमति नहीं हुई। दोनों पार्टीज को सहमत होना पड़ेगा कि वो चीफ जस्टिस किसी को, प्रेजेंट चीफ जस्टिस या committee of three chief justices उनको रेफर करें तो इनफॉर्मल सॉल्यूशन निकल सकता है। मगर एक बात मैं कहना चाहता हूं, जो बैकवर्ड क्लास की बात हुई, रिजर्वेशन, ये सही नहीं है कि आपको ये साबित करना पड़ेगा कि पढ़ने के अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, ये नहीं साबित। आज सिचुएशन क्या है पर रिजर्वेशन दी जाती है। अगर आज इकोनॉमिक स्टेटस सबसे बदतर है, आज अगर सोशल कंडीशंस सबसे खराब हैं मुस्लिम समाज की, उनको रिजर्वेशन मिलनी चाहिए, उनका अधिकार है, संविधान के अंदर अधिकार है।